गाइज अनअकैडमी की तरफ से आप सभी लोगों के लिए एक बार फिर से बेस्ट बैच को लॉन्च कर दिया गया है। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि विक्रमादित्य 2.1 है, जो कि कोस्ट गार्ड प्रैक्टिस बैच 2022 के लिए बहुत ही बेस्ट है। यहाँ पे मिलेंगे इंडिया के number one educator guys, screen पर देख ही सकते हैं, काफ़ी कमाल का, काफ़ी बढ़िया है, एकदम मतलब नंबर वन। और ये बैच जो है दो मार्च से आपका बैच स्टार्ट कर दिया जाएगा, दो मार्च यानी कि आज 28 है, यानी कल बैच परसों से बैच शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। इस बैच का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप लोग वहाँ से जाके लाइक मतलब वो कर सकते हो, पूरा बैच इनरोल कर सकते हो, ठीक है ना। और पहले से आप प्लस अगर लिए हैं तो वहाँ से आप जाके सिर्फ देख सकते हो, ठीक है ना, मतलब फ्री है। तो जो लोग प्लस अगर नहीं लिए हैं अभी तक तो जाके ले लीजिए, लाइक बैचेज आ गई हैं कोस्ट गार्ड के लिए और बहुत सारी बैचें भी आई हुई हैं, चाहे तो उसको भी आप लाइक इनरोल कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। चलो तो ये जाके आप लोग इनरोल करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, कोड डाल देना GJAT10, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है।
हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों मैं आज आप लोग के लिए यानी फिजिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो ये जितने भी मैंने क्वेश्चन अभी आपको कवर कराएँगे ये सारे क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो बिल्कुल वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा। और एक चीज़ यहाँ पे ये बता दूँ कि अगर आप इस वीडियो की पूरी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक दे दिया गया है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और वहाँ से सारे वीडियो पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारा कोई भी नया अपडेट आपके पास जल्द से जल्द मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखेंगे पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये है। पहला क्वेश्चन है कि आदर्श गैस वह है जो पालन करती है। किसको पालन करती है? ऑप्शन ए में है केवल बॉयल के नियम, ऑप्शन बी में है केवल चार्ल्स के नियम, ऑप्शन सी बॉयल तथा चार्ल्स दोनों के नियम का, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे, ठीक है, कि आदर्श गैस वह है जो पालन करती है। तो ये करती है बॉयल तथा चार्ल्स दोनों के नियम, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल देखेंगे ध्यान से, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछे गए एग्जाम में, इसलिए आपको बिल्कुल वीडियो को एंड तक जरूर बने रहना है। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से देखेंगे कि आदर्श गैस में ऊर्जा शून्य होती है। ऑप्शन ए स्थितिज, ऑप्शन बी गतिज, ऑप्शन सी ए एवं बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर कमेंट करेंगे अगर आपको इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर पता है तो। आदर्श गैस में कौन सी ऊर्जा शून्य होती है? तो ये स्थितिज ऊर्जा जो है, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? शून्य होती है आदर्श गैस में। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा। सवाल नंबर तीन ये है कि निष्पादन गुणांक कहते हैं। ऑप्शन ए में है भान, भाप इंजन की दक्षता को, ऑप्शन बी कार्नो इंजन की दक्षता को, या फिर ऑप्शन सी में है रेफ्रिजरेटर की दक्षता को, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए निष्पादन गुणांक कहते हैं किसको कहते हैं? रेफ्रिजरेटर की दक्षता को कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे कि डी यू बराबर डी डब्ल्यू बराबर जीरो मान्य है, किसके लिए मान्य है? ऑप्शन ए रुद्रोश रुद्रोष्म प्रक्रम के लिए, ऑप्शन बी समतापी प्रक्रम के लिए, ऑप्शन सी में है समदाबी प्रक्रम के लिए, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर कमेंट करेंगे कि डी यू बराबर डी डब्ल्यू बराबर जीरो किसके लिए मान्य है? तो ये मान्य है रुद्रोष्म प्रक्रम के लिए, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट यानी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा कि स्रोत का ताप बढ़ाने पर कार्यों यानी कार्नो इंजन की दक्षता क्या होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है। स्रोत का ताप अगर हम बढ़ाते हैं तो कार्नो दक्षता क्या होती है? तो ये बढ़ती है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, हमेशा बढ़ती रहती है, ये आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट देख लेंगे। अगला सवाल ये कि एक रेफ्रिजरेटर को चालू करके उसका दरवाजा खोलकर उस एक बंद कमरे में रख दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या होगा? बहुत ही अच्छा सवाल है, कई बार एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल है कि एक रेफ्रिजरेटर को चालू करके उसका दरवाजा खोलकर उसे एक बंद कमरे में रख दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या होगा? तो देखिए कमरे का ताप बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल ये कि ठंडे देशों में झील के पानी जम जाने पर भी मछलियां जीवित रहती हैं, क्यों? सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। बहुत ही अच्छा सवाल है। ठंडे देशों में झील की पानी जो है क्या होती है, ऊपर से जो परतें होती है झील की वो जम जाती है, लेकिन नीचे जो मछली रहती है वो जीवित रहती है, क्यों? ऑप्शन ए में है वे अधिक ठंडक जो है सहन कर सकती हैं, ऑप्शन बी वे अपने अंदर आवश्यक ऑक्सीजन संचय करती हैं, या फिर ऑप्शन सी झील के पानी की जमी हुई सतह के नीचे पानी द्रव के रूप में चार डिग्री सेल्सियस पर रहती है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका right answer option number C हो जाएगा। सी में क्या है कि झील के जो पानी की जमी हुई सतह होती है, सतह होती है, वो नीचे पानी का जो द्रव होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर ही रहती है, इसलिए क्या होती है मछलियाँ जो क्या है जीवित रहती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेंगे अगला सवाल। अगला सवाल ये कि जल की विशिष्ट उष्मा का मान होता है, ऑप्शन ए चार गुना चार पॉइंट वन एट गुना दस के पावर तीन जूल प्रति, ऑप्शन बी में है, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी आपको दिया गया है, सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। जल की विशिष्ट उष्मा का मान क्या होता है? तो ये देखिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सी में हमारे पास क्या है, चार हजार एक सौ बेरासी जूल प्रति केजी केल्विन हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे कि वाष्पीकरण से पदार्थ क्या होता है। ऑप्शन ए में है गर्म, ऑप्शन बी ठंडा, ऑप्शन सी है कहाँ नहीं जा सकता, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। वाष्पीकरण से पदार्थ क्या होता है? तो ये गर्म होता है। ऑप्शन ए में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा राइट आंसर। वाष्पीकरण, जो वाष्प निकलता है वो गर्म ही निकलता है, तो वाष्पीकरण से जो पदार्थ होता है वो गर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेंगे। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे कि समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब क्या होगा।
बहुत ही अच्छा सवाल है कि समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब क्या होगा? घटता है, बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी right answer option number A ही हो जाएगा, यानी घटता है। जो समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडल का दाब हमेशा घटता रहता है, ठीक है। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे, सवाल नंबर इलेवन ये है कि पानी की वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है। सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन का। पानी की वाष्पन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है? तो ये होती है 540 किलो कैलोरी प्रति केजी होता है राइट आंसर, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे ध्यान से, सवाल नंबर बारह ये है कि बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है? सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यानी बारह का। बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है? तो ये होती है 80 कैलोरी प्रति ग्राम, जो कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखेंगे। अगला सवाल है कि पारे का क्वथनांक क्या होता है? पारे का क्वथनांक क्या होता है? ऑप्शन ए संतावन डिग्री सेल्सियस, एक सौ संतावन डिग्री सेल्सियस, तीन सौ छप्पन degree point seven degree Celsius या फिर ऑप्शन डी में है चार सौ बत्तीस डिग्री सेल्सियस। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर तीन सौ छप्पन पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा राइट आंसर, जो पारे का क्वथनांक होता है, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर ध्यान से देखेंगे, पारा का गलनांक क्या होता है? आपसे क्वथनांक पूछा गया है, लेकिन अगला क्वेश्चन क्या है कि गलनांक क्या होता है? पारा का जो गलनांक होता है कितना होता है? तो देखिए ये होता है माइनस अड़तीस पॉइंट तिरासी डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखने होंगे। ये तो आपको पारा का गलनांक हो गया, लेकिन आपको पहले क्वेश्चन में मैंने क्या कराया है, पारा का क्वथनांक कराया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा तीन सौ छप्पन पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस, लेकिन जो पारा का गलनांक है ये आपको हो जाएगा माइनस अड़तीस पॉइंट तिरासी डिग्री सेल्सियस हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे, सवाल नंबर पंद्रह ये कि जब बर्फ पानी में बदलता है तो क्या होता है? सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। उसमें अवशोषित होती है, ताप बढ़ता है, ताप घटता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी राइट यानी करेक्ट राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ताप घटता है। जब बर्फ पानी में बदलता है तो ताप हमेशा होता है, घटता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा, सवाल नंबर सिक्सटीन ये कि 800 डिग्री फ्लोरीन का मान केल्विन में क्या होगा? बहुत ही अच्छा सवाल है। ये सारे चेंज करने के लिए जो आपको बता दूं कि ये इसमें जैसे फिजिक्स जो होता है उस इस तरह से क्या होता है आपको, मतलब आपको मैथ की भी तरह आपका इसमें क्वेश्चन इराइज किए जाते हैं कि 800 डिग्री फ्लोरीन का मान केल्विन में क्या होगा।
ऑप्शन ए छः सौ निन्यानवे पॉइंट इक्यासी केल्विन, ऑप्शन बी में है सात सौ नवासी केल्विन, ऑप्शन सी पाँच सौ केल्विन, ऑप्शन डी तीन सौ केल्विन। देखिए इसका राइट आंसर आप सभी ने सही बताया, ऑप्शन ए हो जाएगा छः सौ निन्यानवे पॉइंट एट वन केल्विन हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर सेवनटीन, सत्रह नंबर ध्यान से देखिएगा। सत्रह नंबर सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से देखिएगा। सवाल नंबर सत्रह ये है कि एक गैस की आंतरिक ऊर्जा कम होती है जब ऑप्शन ए में यह ऊष्मा अवशोषित करती हैं, ऑप्शन बी परिवर्तित चक्रीय है, ऑप्शन सी परिवर्तित रुद्रोष्म है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन यानी सत्रह का। एक गैस की आंतरिक ऊर्जा कब होती है? कब? जब परिवर्तन रुद्रोष्म होती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देख लेंगे। अगला सवाल, अगला सवाल ये कि खाना पकाने के बर्तनों में लकड़ी का हैंडल लगा होता है क्यों? ऑप्शन ए लकड़ी उष्मा के खराब चालक होते हैं, ऑप्शन बी हैंडल मजबूत होता है, ऑप्शन सी हैंडल आकर्षित आकर्षण नहीं होता है, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसका भी right answer option number A हो जाएगा। ए में हमारे पास क्या है? लकड़ी उष्मा को खराब चालक होता है, ये हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे। सवाल नंबर 19 ये है कि काले रंग के मुकाबले श्वेत रंग के कपड़े शीतल होते हैं, क्यों होते हैं भाई? काले रंग के जो आ, मुकाबले श्वेत रंग के कपड़े क्या होते हैं? शीतल यानी ठंडा होते हैं। ये क्यों होता है? तो देखिए ये कारण होता है कि उनके निकट जो भी प्रकाश पहुंचता है वे परिवर्तित कर देती है, इसलिए इस क्वेश्चन का भी right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखेंगे और ये है आज का लास्ट सवाल, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा सवाल है। सवाल ये कि नैदानिक थर्मामीटर की सीमा क्या होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है। नैदानिक थर्मामीटर की सीमा क्या होती है? तो ये होती है option number D A sorry A हो जाएगा राइट आंसर, यानी पंचानवे डिग्री फ्लोरिन टू 110 डिग्री फ्लोरिन हो जाएगा राइट आंसर। नैदानिक थर्मामीटर की सीमा कितनी होती है? पंचानवे डिग्री फ्लोरिन से लेकर आपको 110 डिग्री फ्लोरिन तक हो जाएगा राइट आंसर। और ये है आज का इतना ही क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने स्टडी ग्रुप में एटलीस्ट एक शेयर भी कर दीजिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।